हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Comic Fan पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं नागराज की एक रोमांचक कॉमिक विशेषांक काल कराल का तीसरा भाग। ये मेरे शरीर के अलग अलग हिस्सों को सेलेक्ट करके उनको अलग अलग टाइम जोन में भेज रही है, पर मैं वापस आ जाऊंगा, लेकिन उसमें मुझे समय लगेगा। तब तक तुमको अपने शरीर में संचित पिंक एनर्जी को सुरक्षित रखना होगा। सुरक्षित कैसे रखेगा? जब घड़ा टूटेगा तो उसमें भरा पानी कैसे बचेगा? आह, तुम एक बार फिर पिटने आ गए नागपासा। इस बार नहीं नागराज, इस बार नहीं। इस बार मेरे पास भविष्य की तकनीक है जिसके खिलाफ तुम्हारे पास कोई बचाव का रास्ता नहीं है। तुमको शक्ति देने वाले ने शायद ये नहीं बताया कि मेरे शरीर में इस वक्त पहाड़ों को छेद देने की भी शक्ति है। आह, तू अगर पिंक एनर्जी की बात कर रहा है तो थोड़ी देर बाद वह मेरे पास होगी। तू ये महाशक्ति इसलिए पचा पा रहा है क्योंकि तेरे शरीर में बसे लाखों लाख नाग नागों ने उस शक्ति को टुकड़े टुकड़े में धारण कर रखा है। अब मैंने तेरे शरीर में अब मैंने तेरे शरीर में एंटी बायो एनर्जी के नैनो बोट्स डाल दिए हैं। ये तेरे शरीर के सांपों को एक एक करके ख़त्म करते जाएंगे और पिंक एनर्जी आज़ाद होती जाएगी और फिर दो मिनटों के अंदर उसकी तीव्रता इतनी बढ़ जाएगी कि वह तेरे शरीर के चीथड़े करती हुई मेरे कंटेनर में समा जाएगी। अर्घ नागराज की जान सिर्फ यहीं पर नहीं, कहीं और भी खतरे में थी। देव कालजयी की यही देव कालजयी जी की यही इच्छा थी। अब वे ही तुम्हारी रक्षा करेंगे पुत्र। एक बार तेरा पुत्र जलधारा में बह जाए मेरे भैया, फिर तुझे भी भवसागर पार करा दूंगा। महाराज, यह देखे चमत्कार, यह क्या? क्या सचमुच देव कालजयी ने मेरे पुत्र को शरण में ले लिया है? इसको यमराज ने अपनी शरण में ले लिया है। धुरा नाम का यमदूत भेजा है इसको ले जाने के लिए। शिशु के प्राण तो पहले ही जा चुके हैं, या शायद नहीं, कुछ गड़बड़ है, इसे रोकना होगा। वार करो इस पर, इतना समय नहीं है मेरे पास। इसकी खोपड़ी टूटते ही मैं तो चला। ये आदमी मुझे देखा देखा सा क्यों लग रहा है? अच्छा किया जो नागपासा के जरिए उसके भूतकाल तक आ गया। वह तो शायद नागराज को वहां पर ना मार पाए, पर मैं नागराज को यहीं पर मारकर उसका भविष्य ही खत्म कर दूंगा। फिर उस वर्तमान में नागराज लुप्त हो जाएगा और सिर्फ पिंक क्रिस्टल बच जाएंगे, जिनको नागपासा मेरे दिए हुए मैग्नेटिक जार में कैद कर लेगा। ये ये क्या, नागराज जमीन से टकराया क्यों नहीं?
क्योंकि मौत बांटने वाले का नाम तो काल कराल है। तू तू यहाँ तक कैसे आ गया? आसान था, नागपासा के सामने आते ही मैं उसका भूतकाल जान गया था। और उसके भूतकाल में बाल नागराज सामने आते ही मैं तेरी योजना भी समझ गया था कि तू ध्यान भटकाकर भूतकाल में जाकर ऐसा है बाल नागराज को मारकर उसको पूरा इतिहास ही खत्म कर देना चाहता है। अगर ऐसा ना होता तो तू नागपासा जैसे चूहे को हमारे सामने ना भेजता। मैं चूहा या ये किसी और नागपासा की बात कर रहे हैं? और ये बच्चे को नागराज क्यों कह रहे हैं? इसका नामकरण कब हुआ? खैर, मुझे तो बस ये देखना है, इस देवदानव युद्ध में चाहे जीते कोई, पर हारे नागराज। उफ, मेरा मतलब ये बच्चा। महाराज, ये क्या हो रहा है मेरे पुत्र के साथ? महारानी, आपको इस हालत में यहाँ पर नहीं आना चाहिए था। अगर मेरा पुत्र मृत है तो उसके लिए ये देवदानव युद्ध क्यों हो रहा है? पता नहीं महारानी, परंतु हम मूक दर्शक बनकर देखने के अलावा और कुछ नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते महाराज? हमारे पास भी वेदाचार्य और गुरुदेव जैसे ज्ञानी हैं, जिनसे देव दानव भी थर थर कांपेंगे। सही याद दिलाया रानी, हमारा पुत्र सांप का शिकार ही सही, पर इस मामले की तह तक तो पहुँचना ही पड़ेगा। वैसे तो मैं सिर्फ़ पिंक क्रिस्टल लेकर ही लौट जाता धुरा, पर तूने मेरे दिल पर घाव लगाया है। अब तेरे दिल को धड़कता हुआ मैं छोड़ भी, छोड़ू भी तो कैसे? मुझे तो ये भी नहीं पता कि तू किस घाव की बात कर रहा है, पर धड़कनें बचेंगी उसी की जिसकी किस्मत साथ देगी। काल कराल किस्मत को नहीं मानता, होनी को मानता है, और होनी ने काल कराल को अपना अधिकारी नियुक्त किया है। वही होगा जो काल कराल चाहेगा। आह, मेरा दिल धीमे हो रहा है, धड़कनें रुक रही है। आह, धुरा का अंत करीब था, परंतु काल कराल को यह सबक मिलना अभी बाकी था कि होनी को वह नियंत्रित नहीं करता है, होनी तो बस होती है। गुरुदेव, आप ये क्या कर रहे हैं? जो हमारे रास्ते के कांटे बीन रहा है उसी के पीछे लात जड़ रहे हैं। सुन रहा रहा हूँ चेले, तू है कहाँ? अपने भतीजे के गिरने का इंतज़ार कर रहा हूँ ताकि मैं लपक कर उसकी गर्दन काट दूँ और जिए मरे की बहस ही खत्म कर दूँ। वही तो मैं भी कर रहा हूँ, तू बस इंतज़ार कर।
नागराज बड़ी मुश्किल से जान बचाए हुए था, लेकिन अब किसी भी पल उसका जीवन ही नहीं, उसका अस्तित्व भी मिटने की कगार पर था। आह, मेरे शरीर में नागों की घटती तादाद इस महा ऊर्जा को संभाल नहीं पा रही है। आह, कमजोरी भी बढ़ रही है। अब एक ही रास्ता है, मुझे पिंक एनर्जी को अपने शरीर से बाहर निकालना ही होगा, पर उसको सुरक्षित करने का रास्ता सोचने के बाद। हा हा हा, मेरे वारों ने तुझे बचने का रास्ता ढूँढने का मौका नहीं दिया। हा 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 हा, अब ये ऊर्जा मेरी है, सिर्फ मेरी। सपने देख नागपासा, सिर्फ सपने। नागराज ने किसी अनहोनी की सूरत में यह योजना पहले ही बना रखी थी। नागराज के शरीर के बाद सिर्फ मेरी मनी में ही इसको संभाल सकने की शक्ति है। अरे सपोले, जब नागराज ही इसे कुछ मिनटों से ज़्यादा नहीं संभाल पाया तो तू इसे क्या संभालेगा? तू तो अपनी जान और अपनी मनी को बचा ले, यही बहुत है। ये संघर्ष एक महत्वपूर्ण कारण के लिए था। बचाने के प्रयास यहाँ पर भी जारी थे और यहाँ पर भी, परंतु यहाँ के युद्ध का कारण तो समाप्त हो चुका था। तुम लोग ये समझ क्यों नहीं रहे हो कि मैं इस बालक को बचाने आया हूँ? मृत को बचाने आए हो? इसमें जीवन के कोई लक्षण नहीं है। सत्य है, परंतु इसमें मृतक के लक्षण भी नहीं है। पर अगर आज इसको कुछ हुआ तो आगे हजारों वर्षों तक का संसार थरथरा उठेगा और काल कराल के रहते ऐसा नहीं होगा। अच्छा ही हुआ, अब मुझे भी अपने शिकार को ढील देने का बहाना मिल गया है। अब ये दोनों फिर से लड़ेंगे और नागपासा को मौका मिल जाएगा। चले चेले, यही मौका है, तू सामने आ जा और बच्चे को बचाने के बहाने उसे लपक ले। जो आप कहें गुरुदेव, पर बच्चे को लपकू कैसे? अब और समय बर्बाद नहीं करना। इस बच्चे का भविष्य मैं जानता हूँ, इसको मैं अपने साथ निकट भविष्य में ले जाकर सुरक्षित स्थान पर छोड़ दूँगा। उफ, अगर ये नागराज को यहाँ से ले गया तो इसको ढूंढना असंभव हो जाएगा और नागराज को मारने का एक आसान तरीका हाथ से जाता रहेगा। नहीं गया, काल कराल नहीं जा पाया। ये ये क्या? मुझे समा समय धारा के बहने का आभास तो हो रहा था, फिर व्यवधान क्यों हुआ? मैं समझ गया, तू किसी मृत को भविष्य में ले ही नहीं जा सकता। उसका समय खत्म हो चुका है। ये प्रकृति के नियमों के खिलाफ है। ये एक और सबूत है कि ये शिशु मृत है। शिशु चाहे मृत हो, पर नागपासा अपने मृत भतीजे का भी अपमान नहीं होने देगा। नागपाशा? ये दोनों तो सचमुच मुझे पहले से जानते हैं। नागपाशा? ये ये तो नागपाशा है। ये दोनों तो सचमुच मुझे पहले से जानते हैं।
कुछ समझ में नहीं आ रहा है। कोई कुछ बक रहा है, कोई कुछ। मेरे बच्चे के साथ खिलवाड़ हो रहा है और मैं अब मैं इसकी गर्दन मरोड़ूँगा, लेकिन इससे पहले मैं तेरा इंतज़ाम करूँगा। अब तू देखेगा मुझे इस बच्चे की गर्दन मरोड़ते हुए। मैं तेरी समय शक्ति को अवरुद्ध कर दूँगा, कुछ वैसा जैसा मैंने अपने प्राइवेट प्लेन में भागने के दौरान किया था। वैसे भी तू अभी कमज़ोर ही है। अब देख काल कराल नागराज की मौत। रुक जा दुष्ट, मेरा बच्चा। उफ, ये क्या? हा हा, तू नागराज को मारकर उसका भविष्य खत्म करना चाहता है, पर अगर नागपासा ही ना रहा तो क्या करेगा तू? मैं इसका भविष्य यहीं पर खत्म कर देता हूँ। ना, नहीं नहीं। तो पहले शिशु को अपने सफ़र पर जाने दे। ये ये ले, अब मैं तो चला, जब तक तू अपनी शक्ति बटोर कर मेरे पीछे आ पाए। तब तक मैं नागपासा की मदद करके नागराज को वैसे ही मार डालूँगा। पर मुझे शक है कि अब तू अगले दस सालों से पहले अपनी शक्ति बटोर पाएगा। काल कराल। हा हा हा। आखिरकार एक एक करके महायोद्धा गिरते जा रहे थे। अच्छाई लड़ाई हारती जा रही थी। और ये सिर्फ़ एक समय काल तक सीमित नहीं था। काल कराल की कोई सूचना मिली नहीं कमिश्नर, उन्होंने अभी तक कोई संपर्क नहीं किया। काल कराल ने कानून का यह खुला उल्लंघन किया है, नियमों की धज्जियाँ उड़ाई है उसने। और सबसे बदतर बात यह है कि मेरे विश्वास को तोड़ा है उसने, और यह बताने के बाद भी कि वह अपनी मंगेतर की हत्या के सिलसिले में स्वयं एक संदिग्ध है। उसने शहर और देश तो छोड़ो, यह समय काल ही छोड़ने की हिम्मत कर ली। संदिग्ध काल कराल नहीं, धुरा है, और वे धुरा के पीछे ही गए हैं। पिंक एनर्जी क्रिस्टल जो काल कराल ने धुआँ धुरा से हासिल किया था, वह मुझे चाहिए। वह मेरे संरक्षण में है। मैं अभी उसे आपको लाकर दे देता हूँ। सदियाँ बीत गई, पर पुलिस वालों का शक्की मिजाज नहीं बदला। वे समझते नहीं हैं कि धुरा को पकड़ना कितना ज़रूरी है, क्योंकि धुरा चाहे भागा भागा फिर रहा हो, पर उसके वफादार तो अभी भी यहाँ मौजूद हैं, जो उसकी योजना पर काम करना जारी रखेंगे और उनका निशाना हमेशा एक ही होगा, कड़ाक। हमारा सेंट्रल पावर स्टेशन जो 523 राज्यों को ऊर्जा देता है, पिंक एनर्जी की मदद से। सेंट्रल पावर स्टेशन पर अटैक हो रहा है, हमें बैकअप चाहिए। अभी हमने स्थिति को नियंत्रण में रखा हुआ है।
पर दूसरा हमला कभी भी हो सकता है। ये ये क्या है? ये धुरा का कोई आदमी तो नहीं है। हाँ याद आया, मैं इससे पहले भी लड़ चुका हूँ। ये नर्वक है, नर्व सेल से बनाया गया एक खतरनाक जैविक हत्यारा। इतना खतरनाक भी नहीं है, इससे ज़्यादा खतरनाक तो मेरा ब्लास्टर है। देखा, ये ब्लास्टर शॉट इंसान तो क्या एक बड़े टैंक तक को पानी बना सकता है। फिर ये बायोलॉजिकल पुतला क्या चीज़ है? सिल्वो, क्या? आ, ओ गॉड, ओ गॉड, अब तो हमारे पैकअप की नौबत आ गई है, पर बैकअप अभी तक नहीं। मृत्युदूत, इसकी मौत का ऑर्डर लेकर आया हूं मैं, पर वह लागू होगा। इसके ये बताने के बाद कि धुरा कहाँ है, क्योंकि जहां पर धुरा होगा वहीं पर काल कराल भी होगा। मेरा विष इसके शरीर की सभी नर्वस पावर्स को जाम कर देगा, और अगर इसको जिंदा रहना है तो इसको जुबान खोलनी ही होगी। आ, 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 थू थू, मैं नर्वक, जोर से बोल, कुछ सुनाई नहीं दे रहा है। पा स, आ, ओ, बता, तू मरने वाला है, क्या बक रहा है? आ, तेरी शक्तियां तुझे मरने नहीं देगी। मृत्युदूत, और मैं तुझे जीने नहीं दूंगा। छोड़ दो मेरा रास्ता, काल कराल है नहीं, मृत्युदूत रहा नहीं। अब पिंक कोर तक पहुंचने से तुम्हारी मच्छर टोली मुझे किसके दम पर रोकेगी? आ, अरे काल कराल आ गया क्या? काल कराल नहीं, सिर्फ काल, इसके जैसे दुष्टों का काल। मुझे तो तुम भी धुरा की पैदाइश लग रहे हो। गलत, मैं तो यहाँ सिर्फ मृत्यु दूत से मिलने आया था, पर नरवक तो बिल्ली की तरह रास्ता काट गया। आ, मुझसे मिलने आ, आए हो? कौन हो तुम? नागराज। चलिए दोस्तों, इस भाग में इतना ही। ये रोमांचक कॉमिक जारी है, अगले भाग में भी मिलते हैं इस कॉमिक्स के अंतिम पड़ाव आखिरी भाग पर। तब तक के लिए धन्यवाद।